करिए दिल दिया गला इस प्रग्राम में विच असी हर रोज एक नमिश शक्षियर नाल अपने दश्कानों रूबरू कराने हैं अज साधे नाल ने पाकिस्तान तो मुनीर हशार पुरिया असी उननों अपने प्रग्राम में जिया आख देया और अज गल करांगे पंजाबी माबोली देश पूत ते मैं सदार कुलमों सिंग जी राजा सांसी जी नों बेंती करांगा कि ओ दिल दिया गला आज करनगे मुनीर हशार पुरिया नाल सदार कुलमों सिंग जी बहुत बहुत तन्वाद वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की फते करिए दिल्दियां गल्ना दा मेजबान कुलमों सिंग राजे सांसी आप जी नू जी आयां कहिंदा हैं जिस तना के मेरे भी हर जो शासिंग जी ने दस्या के रोजाना असी कैसी शक्षियत देना लाबदा मेल कराने जिस शक्षियत ने समाज नू कुछ न कुछ डिता हो और उस शक्षियत ने मिलके असी फिर दिल्दियां गल्ना करते हैं और आज दे करिये दिल्दी अगल्ना विज साधे बैमान हैं जनाब मुनीर खुश्यार पुरियाजी पंजाबी कलम दे मुरीत दोनों पंजाबा दी तर्थी जड़ा पारत दा पंजाब दे पाकिस्तां दा पंजाब उन भी तर्थी दे पियार दी पौंद लांदे होए और जिस द्रक्त दियसी उडीक कर रहे हैं उसनों बरूर जरूर लगूगा और उस बूर दी इनतजार दिविशकार ए लेखक ने ए जिड़े लिखारी ने ए अपने वलों बहुत मैनत कर रहे हैं आज जसी इना ना गला बता करनीयाने जिए मैं कमा के जनाब मुनीर हुशियार पुरिया जी पंजाबियत दे सफीर ने तेस्तों काटनी होएगा शायदो मेरी कालना सेमत होन या ना होन पट मैं समयदा के पंजाबियत नू अगर ऐसी इन शक्षियत जग तक प्यार दी पौध लांदिया रहन गिया वो द्रक्त हमेशां खिले रहन गिया तो मैं होन बड़े अदब ते सदकार देना उननों जी आया कहन जा रहे हैं जिनाब मुनीर हुश्यार पुरिया जी आप जी दा इस प्रोग्राम देविच असी स्वागत कर दे हाँ खिद्मत है के आप जी इस प्रोग्राम चाहे हो सारे दर्शकान आपको गल करना चाहो असलाम उलेकूम और सतसरी काल मेरे बलों तो अडे सारे दर्शकान हूं नुम्रे बलों साबनुआ साम ऑल गल मेरे बलों उसली ता बहुत शकर गुजाता है कि उन्हाने में नमोगा दिता कि मैं अपनी गलबात अपने विचार जड़े आए और सब लोगा नाल संजे कर सका हूँ बहुत शुक्री तो मैं जड़ाब मुडीर हुशार प्रिया जी बारे इतना करना दसना चाहूंगा दर्शकानू के डारेक्टर ने सुपीरियर कॉलेज बुरे वालदे और कहानी दे लेखक ने इनने एम में पंजाबी विच केती है पंजाब यूनिवस्टी लाहॉर तो और नाली एम बीए केती है और इननों शौक है कि जिदों कोई तीरत यात्री पाकिस्तान दे तर्थी ते आउंदे ने चाहे हो दुनिया दे किसे कोने तो हो आए होन ते जे किते मुनीर साब दी आप किते नेड़ता प्रापत हो जाए ते फिर उस टूर दा अनन दी वक्रा हो जानदा है तो इस शौक दे मालक ने बहुत सारी वीडियो एना दिये तो उनों यूट्यूब ते मिलन गिया कि ए उसी सेवा भी कर देने और गुरू कर दिलना करनी है दिल दिया तो ओ दिल दिया गलना विजकार मैं सब तो पहला जड़ी गल करन जा रहे हैं आप जी अफजल साहर साब यहोर पंजाबी दे बहुत सारे लेखक ने जिनना ने पंजाबियत नों मश्बूत करन वास्ते दोना पंजाबां दे अंदर प्यार पैद दे भी रहोगे लेकिन आज दे इस स्वाल जो आप करिये दिल दिया गलना विजकार मैं उस शक्षियत नों याद करन जा रहे हैं जिस बारे शायद तुसी भी उना नों अपनी खराजे अकीकत पे जरूर करोगे ओहन आमीन मलिक जीरे के आज महरूम साड़े विच नहीं न लेकिन सारी जिन्दगी उना ने पंजाबियत दी सेवा कीती है और उना दे बारे मैं समझ दा किये दिल दिया गलना जड़ी है मैं समर्पन करना चाहना मां अमीन मलिक साभनों जड़े के आज साधे विच नहीं धैगे लेकिन उना दे कीती हुई पंजाबियत दी सेवा बहुत शुकर बुजारा है देखो कल जदों पिछले मेंनों को एक हफ़ते तो आ रही सी इतलामा के अमीन मलक साथ दी जड़ी सेथ है वो खातराब हो गई वो बचारे कैंसर दी बिमारी ना जूजरे सी मैं कल एक स्पेशली थी उना लेए अपने यूट्यूब चैनल तो एक एचा लाय भी चलाया सिए हैं में मलक जड़ी आप पंजाबी जुबान दे मां बोली पंजाबी दा सचा सचाग जड़ा सेथ बंदा सी ह'll my..! और उन्हेर उन्हा दे कलम दे विच जोर सी और इनि ओस ना दे कलम दे विच करतन सी क्योंकि मैं कल भी जिकर किता खिए उन्हान. जिना ने देख्या वंड नू इस पंजाब नून रूब हुद्धिया देख्या क्योंकि अमरस्थ तु बिलांग कर दे उन्हा दी जड़ा जड़ी जड़ी कड़तन सी वो दस्ती सी केस बंदे नार को बड़ा दुखांत वाप रहा और वो सारी पीडी नार बहुत बड़ा दुखांत वाप रहा फिर उन्हा दिया राइटिंग बलके मेरे लिए दस्तियां खुशी हो रही है कि अमीन मलक साड़े पाकिस्तानी पंजा अब लेंदे पंजाब नारो ज्यादा तो अड़े चड़े पंजाब चछप या और उखे ता डेली छप दे रहे और अमीन मलक वर्गी राइटिंग ता शायद पंजाबी ता जिड़े अजोके पंजाबी राइटर होए है मैं मेरे लिए सब काबले इस्तराम है लेकिन मैं समझे दा कि अमीन मलक दे लेवल दा कोई बंदा नहीं है जिस लेवल दी उने अपनिया तहरीरां वेचे अपनी राइटिंग चे अपनिया पुस्तकां वेचे खास तो उरते गुंगी तरह उना दे अगर कुसी पड़ो तो अनो पता लगेगा कि अमीन मलक किस कर्ब और किस जुल्म दे खिलाफ लिख रहा और उदे उते की वाप रहा और उस पीड़ी दे उते की वाप रहा वो बहुत बड़ा इनसान सी मैं अमीन मलक साब नो सेलूड करदा और मैं कल भी गल कीती सी के शायद आसी उस काबल कदी भी नहो सकी है कि अमीन दे लेवल दा लिख सकी है लेकर सानु कम एस कम अमीन मलक साब नो पढ़ना ज़रूर चाहिए मैं मुनीर साहब दसना चामाँगा कि मैं अमीन साहब नो पढ़या और पढ़न तो बाद ही कल जिदों मैं तो अड़ी ओ वीडियो देखी सी उस तो बाद साथ जाने हो थोड़ी देर वासते मैं आपने जिसम दे नाल के ते रुक गया सी नहीं लगदा सी मेरी जिन्दगी तो सफर के ते रुक गया है कि एस कलम नो दी साही मुकर नाल एस साही खतम हो नाल शायद पञजाबियत नो किड़ा बड़ा नुकसान होया है उदा अंदाजा नी लाया जा सकता लेकिन ए परमातमा दी खेड ने अपरमातमा दी खेड है किना समा किनू बख्षिया और इस संसार चो जाना सारे है ने लेकिन उख शक्षियता कदी मरदिया नहीं जिडियां शक्षियता समा यूँ कुछ दें दीया ने जो कलम नालो दे गए ने मैं समाइदा कि मलक साहब हमेशां याद रखे जानगे और साड़े विजकार हमेशां जूंदे रहेंगे हाला कि सरीरे कुरूप चे साड़े चे नहीं होनगे लेकिन कलम होना दी जड़ी है सानू याद करान दी रहेगी सो मैं आईदा प्रोग्राम बशेश करके जड़ों तो अड़ा गल कीती है और तो अड़ी वीडियो देखन तो बाद ही मेरा मन बन्या के प्रोग्राम नो मैं आज उन्हों जिते खराज हकीकत पेश करा आईदा करिये दिलनीया गला दा प्रोग्राम पूरा ता पूरा मैं उन्हों समर्पित कर रहे हैं ताके मेरे प्रोग्राम जड़ा अगयर यह दुनियादे अंदर जिरो जा रहे है आग नॉर्थ अमेरिकादे प्रोग्राम के शारे दर्शक देख रहे हैं क्योंकि मैं बड़ा पावुक जा हो गया तोकि लेखक और जिद्वे हो जी हैं पाठक जड़े हैं आज कई वरी चीजह सुन दे ते पावुक हो जाना है तुसी भी हो गया हूँ मैं महसूस कर रहा है पंजाबी मां बोली वास्ती क्योंकि दोनों पंजाबाई अंदर पंजाब दोनों पंजाब जड़े लिनदा और चड़दा पंजाब है एंदर बोली बारे तक ते कमी नदर नहीं आरणी लेकिन पंजाबी पाशा जड़ी है उदे अंदर सानू थोड़ा जया मुश्किलां आ रही हैंने क्योंकि शाह मुखी तो पंजाबी ते पंजाबी तो शाह मुखी एक करन वाले लोग बहुत काटने और अगर जे एदा कोई खास उपराला हुए तब मैं समझता है कि दोनों सहत जिड़ेने दोनों लिटरेचर जिड़े में वद तो वद लोग पढ़ सकंगे लोग तोड़ियां लिखियां कहाणियां पढ़ देने ओधी मैं गाले बाच करांगा क्योंकि ये मैं किते तोड़ी कहाणी वाल आ गया ता लिखता ही है पंजाबी जड़ी मां बोली देनाल लाल पंजाबी पाशा जड़ी है इसलिए आप जी की कार रहे हो कॉंट्रिबूट कार रहे हो देस्ट बहुत शुक्रिया खलमोहन सिंग राजा सांसी जी गल इस तरह है कि अज तों कुछ अर्सा पहले तक मैं समय दा के जड़ा सोशल मीडिया आ गया उदा बहुत बड़ा योग दानाय दे लिए एक होगा जया बने होया सी लोग जड़े सी चड़दे पंजाब और्लेंदे प साड़िया दोस्तिया उदर हुईया उदर दिया दोस्तिया उदर हुईया तो फिर जाके सनु अंदाजा होया कि यार एक बहुत वड़िया और खूबसुरत लिटरेशर जेड़ा ओ चड़दे पंजाब दे विच है खास वरते मैं अपनी गल करांगा कि मैंनू क्यों गुर हमारा जीवना पढ़ना तो फिर मैंनू गुर्मुखी आनी चाहिए दिया इनना जबर्दस लिटरेचर सिरफ में इस वज़ा तो मैं नहीं पढ़ सकता कि मैंनू गुर्मुखी नहीं आंदी हलाके मैं इस हमईना के गुर्मुखी सिखना अद्धी लैंगविज था सानू आ पंजाब दी जड़ी पाशाद गुर्मुखी क्या जंदा हालाके पंजाबी है अगर वो सिखना चाहे था इदर जड़ी लोग कोशिश कर दे जदा मैं मैंनू शायद पाइंट और शे दिन लगे सी कुछ इस तरह दे दोस्त भी है उनना एक दिन दे बिज़े कर ली हाँ ज इचले कई साल तों अपने सोशल मीडिया दे उते उप हमें गुरु गरंच साब दा एक तुक होए उस तो हटके बाबा फ्रीजी दी पोईट्री वारे शाजी गुले शाजी दा कलाम उन गुरु मुखी और शामुखी दोनों स्क्रिप्ट दे विच जड़ी है ना एक मैं और उन्हादा बड़ा इचा रिस्पांस हांदा बिलके कल ही दोस्ता मिनों आया सी के तो अड़ा है इस पढ़के पढ़के यह मिनों काफी से ज्यादा जिड़ा ना ओर शामुखी स्क्रिप्ट उन्हों मैं सिक लिया इससे तरही बहुत सारे दोस्ते नों देख के मुखी लागे असी अपने हलात विचे और अपने सेकंस्टांसिस दे विचे रहने होयां भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि यार एक कोई अलागी चीज नहीं है एक बहुत वड़ा जिते इस पंजाब दिनार जिड़े जुलम होए उनाच एक जड़ा वड़ा जुलम एवी होया कि ए दिता ही आगया जी करी पंजाबी सिंखान दी जबान अउमने सिख्खान धी जड़ा जबान उन्हीं जबान रिजग्न आफंड़ा जूर्वाट नहीज बल्कर और भी चाली पंजाबी ऑस्रेलिया चाहर दूसरे नंबर पिद्ड़ा लेकिन यह चीजा सी यह उत्ता रम्देनाग जोड़ दिता गया एक सब्सक्राइब बहुत शांदार किसम दा लिटरेचर बड़े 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 जड़े राइटर है अगर उना पड़े इस दुनिया तो चल गए तब मैं समझे ना कि तुसी नहीं फिर रही तो दुनिया है आके कुछ वड़ा का मनें किता अगर कर नहीं सके ता कम जड़े मोड़े लोगानों पड़ो इतनी अगर जड़े साड़े वाला मैं समझे ना कि अगर बिछतरीन प्जाबी पुएटरी एसक般 लेंद पंजाब दे विच हो रही है और बिछतरीन किसम दा जड़ा साहत लि जिए देना तुसी एक किसंदा इनकलाब लेंदे और जो तुसी चांदे अपनी मन मर्जी दे मताबक, तुसी किसे दे बांडरी होंदे, अपने वक्त दे मताबक, जदो तो अनुटाइम विल्दा और तुसी कर दे हैं, और अजिद्धा का कहले देसे हैं, पिछले कई साल तो मैं अपनी जाती हसी है दे मताबक और मेरे ना कुछ और मेरे दोस्ट जुड़े हुए, असी बहुत सारा है दे उते कम किता, इवन के मैं बहुत सारा लिटरेचर जड़ा हो, गुरु मुखी तो शामुखी किता, बलके रिसेंटली मेरा एक नावल होना आ रहा है, वो दर त पंजाब जी एक राइटर सुदर्शन कोर जी दा, पार्टिशन दे उते ही, इस विछोड़े दे उते ही, इस पाड़े दे उते है, किकना दे फुल, वो बिलकुल होनों मुकमल होन वान करीब को दी मैं इंशाला कर देना, वो भी इससे सिलसले दी करी है, सुजीद पातर ज मेरी हनेरिज सुद्धी दी वर्नमाला, उदा आसी एदर शामुकी किती ही, तो इस करके आसी बहुत ज्यादा कोश्च कर रहे हैं अपने हलाते हैं, बहुत खुशी हो रही है दस्दिया, कि जो दो दा सोशल मीडिया आया, उदो दो लोगां दे वेचे सीज़ दा बड़ा शौर आ गया, एक उसरे दी मसलन गुर्मुकी सिखन दा, या उदर दे पंजाब वाले हैं दा, इतर दी स्क्रिप्ट नो सिखन दा, बहुत ज्यादा लगाना, उन मेरा क्याला कि वक्त दूर नहीं है, कि जो दो आसी बिल्कुल इंफ्लूएंट हो जामांगे, गुर्मुकी शौर दे दश्या काते, सिखे चले दे दश्कंत दसना चाने के सार्देगनाज जनाब मुनीर हुश्यार पुरिया जी जुड़ेने जड़े के लाहौर ते विच हुंदेने, और इना ने जो अपनी कलंदी लेखनी देनाल, लेंदे पजाब और चड़े पजाब दे अंदर प्यार दी पौद लाई है, उस पौद लाई है, हमेशा उस द्रक्त दी उड़ीक का रहेने, के कदों तुसी असी रालके, उन्हों फाल लामांगे, और फाल लाके, वो खिड़े हुए फाल ते पोल जड़ेने, सानु खुश्बू धेन गे, और ए प्लेट फॉर्म जड़ा फीड़ बैक वीडियो, और अपना ना पाओ, ताकि आप जिनू सदा दिता जा सके, सिखी चैनल नमरा ते समपर करो, ताकि आप जिनू भी असी इत्थे बुला सकीए, सो मुनीर साब में अपना गल जारी राख रहे हैं, क्योंकि मुनीर साब ने गल कई सी, के पाशा किसे तरम दी गुलाम नहीं है, पाशा जिड़ी है, इनसान दे नाल, इनसान दे दिल नो जोड दी है, और प्रोग्राम भी करिये दिल दिया घलादा, और जिदो उसी पंजाबी विचकार मुनीर साब देना घल कर रहे हैं, एंज जापदा ही नहीं प्यार कैसी किसे और वकरे प रवायता ने, उदे अंदर साड़ा इनना मेल है, कि सानु दुनिया ने कोई ताक्त वक्री कारी नहीं सकत भी, इस करके मैं वहास है कि तुसी जो शामुखी और गुर्मखी दा जो पेट मुकांचे लगे हो, उदे लोका नो ब्रिज बन के काम कर रहे हो, परमात्मा तो उन है, क्योंकि मैं बहुत जगह आप जी के लिए जड़े बचना तो सुने हैं, कि प्रीत लड़ी जड़ी है, तो आठे जीवन ते बड़ा परवर्तन लिया आंदे विचकार सहाई होई है, उदे बारे कुछ कहोगे, क्योंकि मेरे कुछ स्वाल दो चार होर ने, इस कार के मैं समय बाद रहेंदा हो या, आप जी ना गाल कर रहे हैं, प्रीत लड़ी बारे कुछ क्याना चाहोगे, बहुत शुक्रिया कलमोहन सिंग जी, प्रीत लड़ी नाल मैं दिखो के जोदों मैं गुर्मुखी सिखी और मिनू इथे पाकिस्तान पंजाब दे विचे बहुत इसेस्ट रिसर्चर भी काफी सारे उना दे कमा दे विचे मेरा रहा उना नाल साथ, जैने शरीफ साबर साहब सी, वो बिसिकली टीचर सी, लेकन उना नू पंजाब कौवर्मेंट साड़ी सरकार ने लेया सी, वारिशा मेमोरियल कमेटी लेए के, हीर्दी कताब नू प्यू जड़ा ना ओ बतानदा टाइम मिलिया और खास तो उरते जड़ी उना दी आखरी सर्च वरक सी, बाबा फ्रीजी जी दे, वो शलोग जड़े गुरू गरंट साब दे सी, तो उदे लेकिता, तो शरीफ साबर जी बहुत देर तो परीत लड़ी मैगजीन पढ़ रही सी, तो अपना टीचर मन्दे सी, वो ही चीज अगो मेरे से ट्रांसफर होई, खास तो उरते मैं जड़ों शरीफ साबर जी को बैना, उना ने गुर्बख सिंग प्रीत लड़ी जी दिया गल्ला करनी आ, उस फैमली दिया गल्ला करनी आ, हलाके उकदी मिले निसी, फिर जड़ों मैं इंडिया आनदा मोका मिले आ, मैं दो बर इंडिया आया है, एक दफ़ा दो हुजार तेरा दे विच एक वरी दो हुजार तेरा दे विच मैं आया, तो मेरा पूनम सिंग जी जड़ी संपाद का, उन परीत लड़ी दी उना ना राब्ता हो चुकी, ऐसे ही कुछ दोस्त में पूनम सिंग जी ने उना रोक देता कि तुसी परीत नगर रुखो तो मैं मुनीर नो खुद जाके वागए बाटक तो लेकर आँगी, मेरे लिए ये बड़ी अनर दिगा थी, ओ फिर आये था जो दोस्त फैमिली देनार कुछ वक्त गुजारेया, पढ़ेया, गुर्बक सि प्रीत रुखो अनलाइटन किसम्दा बंदा सी, और उन्हें इना जबर, हाला कि वो खुद सिवल इंजिनियर सी, रेलवे, उस टेम ब्रिटिश रेलवे सी, जड़ी इंडियन रेलवे, ओदे विचो मुलाजमत कर दे सी, लेकर बड़ा एनलाइटन किसम्दा बंदा सी, और नाम जे स्टोरी दिवज़ा तो बढ़या, मैं सची का लिस काबल इसी क्यों लिख सकता, को परमात्मा नहीं मेरे कोड़ो काम लेया, रेश्मा जड़ी में लिखी, तो रेश्मा प्रीत लड़ी चे छपन तो बात बनिया नो फिर पता लगा कि कोई मुनीर विशार पुरिय है, इसलिए बकाइदा पुर्ण सिंग जी ने में लिख के दिता हुया, कि मुनीर जड़ा एक प्रीत लड़ी फैमली दा एक मेंबर है, तो इस करके मेरा बहुत करीबी कुनेक्शन है प्रीत लड़ी ना, जदो मैं दूसरे बरी इंडिया गया, तो मैं प्रीत लड़ी वल् सरदार नव्तेज सिंग बहुत बड़े कहानी कार हुई, उन्हां दिया तुसी कहानियां पड़ो या, इवन के नानक सिंग वर गे बंदे ने प्रीत लड़ी ने प्रीत लड़ी पैदा वहार है, और बहुत सारे लोग जड़े है, जिनसे एक्टर बंद्राज सानी वर गे बंद्या ने उत्थे बैखे पाकिस्तान दा सफर नमा लिखिया, तो मेरी खुश किस्मती कि मैं उन्हा ना जुड़े और मिन्हों पता लगा, कि सरदार गुर्बक सिंग प्रीत लड़ी और एक ते पूरी मूवमेंट है, देखो ए मैगजीन प्रीत लड़ी मैगजीन उनी के गल नहीं है, यह पूरी एक तहरीक है, जिन्हों आप मूह सकते हैं, जेदा पंजाबी लिट्रेचर वेचे, पंजाबी सभ्या चाहत देविच बहुत बड़ा योगदान है, मुनीर साथ मैं आ रहे हैं वाँ, आपने अगले प्रेशनवाल, क्योंकि मेरा अगला स्वाल जड़ा है, उन केंद्रेत हो रहे है तो अड़ी रेशमा कहानी देऊते, मैं दर्शकान दसना चाहना कि रेशमा कहानी जड़ी के मुनीर साथ मुशी मुनीर हशार पुरिया जी ने लिखी है, उस कहानी दी एक एक खर नो पढ़न तो बाद, मैं नो जाप रहा कि जिदा आसाई दी वारते विच कार्ट गुनानों सबसे चिपा अच्छा कह रहे हैं मैं स्यों को मंदा आखी है जिद जब मेरा जान जिनने राजानों जनम दिता हुए उस औरत नो उसी किवे माड़ा कह सक दियां, लेकिन इस कहानी दे विच जिड़ी कहानी मुनीर साथ ने लिखी है, उस औरत दी कहानी है, उस पीड़ा दी कहानी है, जिड़ी अपनी कहानी कि बार-भार एक्ट कह रही रही है कि मान मार क्यों पर odor या किए रही है वह समाज के लिल गव्र ON llevे मर्द अपना प्रतान है का मुलक जड़ या दे इंदर एक थिते एक और दी इतनी भुरी हालत क्यों है उस बारे मैं आप जी को नो सुनना चानना कि उस कहाणी विचकार रेश्मा पुकार पुकार के कह रही है कि मैंनों मार क्यों पह रही है मैंनों मार क्यों पह रही है मैंनों मार क्यों पह रही है बहुत शुक्रिया मैं तो अनुसाब तो पहले दसा कि मैं बहुत सारा लिटरेचर हुन लिख रहां लेकन सची गाल है कि रेश्मा लिखन लगया 35 साल लगे विनू ए रेश्मा दे करेक्टर नो मैं 35 साल अपने उते हंडाया मैं जदों में कोई होर काविता लिखन लेई लिखन लेई कोई होर चीज लिखन लेई कोई ऐसे लिखन ली बैटना सी तो रेश्मा मैं एक बिल्कुल सची कहानी है एस औरत नो मैं कोई सड़े चार पंच साल दा हुआंगा जदो मैं आफरी बरी देख्या इस सड़े गवांड रहन दी सी तो मैं जदों भी कुछ होर फिर बैंडा सीर्श्मा मेरे अग्या जानदी सी वे चैनल नी सी कह पहले मिनू लिक लिक ति मैं सची गाल है कि मैंनू ए रिश्मा स्टोरी लिखन लगया पैंती साल लगये और होंदे बावजूद भी मैं समय तां कि मैं रिश्मा दे करेक्टर नाल इनसाफ नी कर शक्सक् वो आज दे दो अरदे विच इंसान ना दी मंडी चरी वी की और वे वो अलवार जेड़े संग मैं ठोड़ा जाए अमोशनल हो गया कि जिदे विच के खुदाया तुमने हमने तुमने हमको इस जमीन पे भेज़ के कभी हमारा पते ही नहीं किया कि दुनिया वालों ने हमारे स हमको मज बना देता मैं पड़े को raising Miche में यापने हंजू रोकनी नहीं पाया मैं अपने हंजू रोकनी पए बाए उन भी इन तबाभ को घया है रेश्मा कहाणी हों करूंगा उस कहाणी तू vereको से औरो यूर मैं दूनू जनि मैं समझता कि लोगां दे विच होन पहले नड़ो शाओर आ गया देखो जिड़ी साड़ी और जाती सी जिन किसे टैम पहर दी जुती गया जंदा सी लेकन होन और अवरत पढ़ दिख गई होन उनुभी शाओर आ गया उनुभी अपने हकां दा पता लग गया जिड़ा मेल साइटी है जिते एक मर्द दी पावर है उते उन मर्दनों भी एहसास हो गया कि और सिरफ एक एक पैर दी जुती नहीं है इनुभी इदे भी उनने ही हक है बलके और ताने हर फील्ड आफ लाइफ दे विच अपना लोहा मनवा लिया उन मैं समझना कि हलाद बदल गए ताली मुका मिलिया मैंनु अमरसाद देखन दा मुका मिलिया हुशारपूर मैं गया इधर पाकिस्तान दे विच्वी जड़े बड़े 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 शेयर है मैं अपुद लाहूर दे विच रहना इतने तब बहुत ज्यादा चेंजिस आगी लेकिन अजे भी साड़ी है लेकिन होनु वी मैं समझेंदा के काफी सारी तबदीली आ गई है लेकिन अजे भी बहुत सारा कम करंदीलोड है अजे भी औरत नू ओ स्टेटस नहीं मिलिया जे दियो हकदार है औरत साड़ी माँ है औरने सानु जनम दिता पीरां पेगंबरां वलियां नू यो यो दिया वह जनम दिता तो ओकदा नीच हो सकती ओकदा पैर दी जिती हो सकती लेकेन है ओदे लिए बहुत सारा लिखना पेगा बलके मैं उपूशी है मेरे लिए ये बहुत बड़े यानर दिगाना है बलके मैं समय दा कि मेरे लिए कहानी चपी ते मिनू बड़क्टर दिलीब और लिए आई और उन्हों इमेल आई कि यार तु इनी शांदार कहाणी चांद सफेया दे विचो ने क्या जी में नूत है हमारा जीवना लिखने बहुत लिखना प्या तुह तह सत आठी पेजिज दे विची एक जिनुन के मेरे लिए बड़े अनुद दी कर ला है यह समय पर मात सब्सक्राइब कर रहे हैं और खुद और प्रूव कर रही है कि किसे भी मामले दे विचे उड़ा रहे हैं साइंटिस्ट ने डॉक्टर्स ने हर फीड़ दे विचों ने प्रूव कर दिता तो हमों कितना पिछे रह सकती लेकिन अजे भी बहुत सारा कम शैना को हटके इसा पा सकिया और मैं कोशिश करांगा कि मैं दे उत्ते मजीद कुछ कुछ लिपाँ मैं दर्शकान दसने चाना के मुनीर हुश्यार पुरिया जी ने जड़ी कहानी रेश्मा लिखी है जे आप जीने लेखक दी कलम दी स्याही नो अगर समझना हुए ते उस दी कहानी जड ही है उदे जड़ा पातर है अगर उसनों समझ लिया जावे ते लगदा है कि किनी पीड़ा उस व्यक्ति दे अंदर है जड़ा और तदी जड़ी उरे ते होरे जल्म ने उदे लिए महसूस करदा है तो मैं समझता कि ओ कहानी अगर आप जिनों कदी पढ़न दा मौका मिले और जरूर पढ़ो और कहानी दे नल असी मुनीर साब भुशार प्रियर रूमी जान पामांगे कि कहरे अपनी कलम दे नल और एक कहानिया जड़िया ने एक कहानी जड़िया ने और एक कहानी कहानी नहीं है कि इस टूर स्टोरी जड़ी हुनियर मुनीर साब ने गलक है कि मैं 35 साल इस रेशमा दे नाल तुर्दा रहा है वां जदो मैं को लिखन लगदा थी रेशमा मेरे सामने सी कि पहला मेरी पीड़ा लिख मगर मैं ते मुनीर साब एक अगल करना चामांगा कि जड़ों कोई पूरन वास्ते भी ताक्ता अपनी जगा काम कर दियाने तो आड़े वरगे कलम दे लिखारी जड़े अगर इस मजबूती ना काम करनगे ते जड़ी नी जड़ी मकान दी नी तुसी एट रखी है थले वाली ए मकान नो मजबूत कर देगी ते कि थले आली एट हिल गई ते म मकान दा जड़ा इमारत आएगी यह बड़ी कमजोर हो जाएगी इस करके इस नो जारी रखो और अपने वरगे हो लेक का उनों हांसला देओ ताकि ऐसे सब्जक्ट चुने जान जिदना साड़े समाज दे साड़े मुशह दे अंदर जड़ी चीज़ां पहल रही हैं और अब सचे पाच्छा ने दे 555 प्रकाश पुरुद्ध ते चुसी चंद लाइना कवता दिया जडियाने उना दी उस्तत विज गाईयां सन साड़े दर्शक चड़ी कला टाइम टीवी नॉर्थ अमेरिका दे दर्शक सिख्षी चैनल दे दर्शक आज उना लाइना नू आप जीदे मुखार बिन तो सुनके आपने कनादी रसना नो पुवित्तर करना चांदे ले जी बहुत शुक्रिया मैं हर्जोद शाह सिंग जीदा बहुत शुक्र गजा रहा है पांसो पंजामे गुर्पूर अब दे उते मिनू एक बड़े साड़े फेमस सेक्टर है अपना इस काथ कोई फेरासी चमना इसक्रीम ते लहूर भी मिले जीदी कवता है मेरे जिननों मैं अपना गुरू करना जिदे मेरे पंजाबी देविच्मेंट्यो टीचर है शरीफ साबर जी उनना ने कवता लिखी और मैं समयना के सच्चे बारशा गुरू नानक दे महराज जी एक ब जिदा साथे से ख्रीलें जिन दे भीर है मेरे ता हो सके भीरा तो बाद है कि उनना ने जिदा अपनी एक अजारादारी बनाके उनना उनना जिदे बहुत बड़ी परस्नालिटी यह ना उन्हों शायद उनने खुलन नहीं दिता कि नानक बादशा किने बड़े इंसान सी त साथ मेरे लिए बड़े अनर दिकल है कि मैं तो अड़े दर्शका लई वो मैं पेश कर रहे हैं तो सुनो जद्वी इस तर्टीदे उते अत हनेरे अन मचाया तां उस मालक सिर्जन हारे नूर मनारा आन जगाया देश पंजाबे बाबा नानक उसे नूरों इक चमकारा एकों कारनू वाहद मने सचे सोदे दावन जारा क्या बाबाद ओ बे अन्तिक प्रेम कलावा सबनो ओदा प्यार को लेखा ओ बे अन्तिक प्रेम कलावा सबनो ओदा प्यार को लेखा वहद दे दर्यादा ओ समंदर दा की लेखा तन दे लो बी मन दे काले ओदी सिक्षा तीक ना अपड़े तन देलो भी मन देखो दी सिक्षा तीक ना अपड़े ओदी रंगन दिल ना रंगया रंग बरंगे पाले कपड़े गफलत देविच सुते लोकी बाबे नानक चून जगाए गफलत देविच सुते लोकी बाबे नानक चून जगाए ते जाग देयां दी कुकी लावन खवरे केड़ा बाबा आए बहुत शुक्रिया मैं कहना जे मुनीर साथ तुसे मुनीर हुशियार को या जी ने गुनान साथ दी जड़ी उना दी एक कवता जड़ी उना दे बारे गाएन लिखी गई सी उसनों गाएन कीता और दशका ने उसना अनान दी जरूर मानिया हुएगा ए है वो प्रेम दी ओतागा जेड़ा लें दे पंजाब दे चड़ दे पंजाब नू इस तागे नू ना कोई तोड़ सके है ना कोई तोड़ सकेगा एदी मजबूती इना लेक का दी कलम दे नाल जुड़ी होई है और मैं बेंती करांगा सदार हर्जो शाह सिंग जी जेड़े के मुनीर साब दे दोस्ता जो भी ने और नाल ही चड़ी कला टाइम टीवी नौर्थ में कर दे दशकां दा सिखी चैनल दे दशकां दा और विशेश करके आज मुनीर भुश्यार पुया जी दा असे शुक्रिया दा करना है जिनना ने अपना समासां देता है हर्जो शाह सिंग जी तन्वाद सर्दार कुलमों सिंग जी मैं एक गल कहना चावाँगा जो दो मुनीर साब जीनल मेल होया नंकाने दी तर्ति सामने गल किती ति इनने क्या कहते हैं कहते हैं जरूर सुनाना चावाँगा क्योंकि उते काफी सारे पाइगूर्पीसिंग शिमले वाले ते होर कई बंदे बैठे सक्षीता बैठीयां सी गया ति इनने चंद लाइना उस फिर पिछे जी में जो तो है प्रोगाम साथा चलता प्यासी गा ते फिर इते साड़ी है यो सीखी की गुर्णानक दी गाल जिया रोज एक नवी शिक्षीत नो लेके आई है ते गल फिर अगर शिक्षीता दी हो वे ते फिर जड़े बारे होर गला यड़ीया ने असी जरूर सांगों करांगे शदार कुल्मोहन सिंग जी राजर सांसे जी मुनिद हश्यादपुरी जी बहुत बत्तίνवात सस्रीकाल जी बहुत शुक्रिया सस्रीकाल जी इसलाम आले कॉम और सस्रीकाल जी अपक्ति